आने वाली वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और घंटी बजाइए और ऑल पर क्लिक कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गर्भावस्था में कितनी बार योनि की अंदरूनी जांच की जाएगी, यानी कि पूरी गर्भावस्था में, और डॉक्टर ऐसा क्यों करते हैं, आपके प्राइवेट पार्ट में फिंगर्स क्यों डालते हैं, वो ऐसा क्या चेक करते हैं जिससे कि आपकी pregnancy की जांच की जा सके अच्छी तरीके से। ऐसा कब कब होता है और कितनी बार होता है और इससे आपको क्या बेनिफिट है, तो सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा और इस वीडियो को प्लीज़ पूरा ज़रूर देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी आइकन बजा दें जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज़ का मैसेज आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, pregnancy के दौरान डॉक्टर को कई बार आपकी अंदरूनी जांच करनी होती है। यह जांच आपकी प्रसव पूर्व जांच का एक हिस्सा होती है। योनि के ज़रिए जांच कितनी बार होगी ये आपकी स्वास्थ्य की स्थिति पर निर्भर करता है। अधिकांश महिलाओं की आंतरिक जांच पहली तिमाही में होती है, आमतौर पर डॉक्टर से पहले चेकअप के दौरान। डॉक्टर यह जांचेगी कि ग्रीवा जो सर्विक्स होती है वो म्यूकस डाट से बंद तो नहीं हो गई है और कहीं इन्फेक्शन के कोई संकेत तो नहीं है। यदि आपको गर्भावस्था की शुरुआत में खून के धब्बे आ रहे हों या मरोड़ से महसूस हो रहे हों तो डॉक्टर आपको योनि के जरिए ट्रांसवेजाइनल स्कैन करवाने के लिए भी कह सकती हैं। कुछ डॉक्टर पहली तिमाही में यानी पहले तीन महीने में हर चेकअप के दौरान आंतरिक चेकअप करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि इस चरण पर पेट पर से छूकर आपके गर्भाशय को सही ढंग से महसूस नहीं किया जा सकता है, इसलिए वो फिंगर्स का इस्तेमाल करते हैं जो कि आपके प्राइवेट पार्ट में डालते हैं। यदि आपकी गर्भावस्था में कोई जटिलता नहीं रही हो तो अगली अंदरूनी जांच आमतौर पर तीसरी तिमाही में करीब 36 सप्ताह की गर्भावस्था के आसपास होती है। इसके बाद हर सप्ताह इंटरनल चेकअप किया जा सकता है। ऐसा ग्रीवा के मुलायम होने और विस्फारण की जांच करने के लिए किया जाता है। ध्यान रखें कि आंतरिक जांचें तभी की जाएंगी जब इन्हें करना बहुत ज़रूरी हो या फिर कोई ऐसी स्थिति हो जिसमें नियमित निगरानी ज़रूरी हो। साथ ही हालांकि डॉक्टर कीटाणु मुक्त दस्ताने पहनती हैं, मगर बार बार आंतरिक जांचों से जीवाणु के योनि में प्रवेश का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए इन्फेक्शन के डर को देखते हुए डॉक्टर आंतरिक जांचें जितनी हो सकें कम ही करती हैं।
दोस्तों, आपको ज़्यादा बार आंतरिक जांचें किन स्थितियों में करवानी होंगी जब आपको ये ये आपके अंदर सिम्टॉम्स दिखें, जैसे कि आपको स्पॉटिंग या ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, आपको योनि में कोई असहजता या फिर असामान्य स्खलन हो रहा हो ब्लड का, आपको योनि इन्फेक्शन या फिर जेनाइटल हर्पिस जैसे रोग हों, या फिर आपको समय से पहले प्रसव का खतरा हो, आपकी योनि में कोई गांठ या असामान्यता की वेजाइनल ग्रोथ हो। इस स्थिति में डॉक्टर आपकी ग्रीवा की जांच करते हैं फिंगर से। साथ ही यदि आप गर्भावस्था के बीच में या अंत में अपनी डॉक्टर बदलती हैं तो नई डॉक्टर के साथ पहले चेकअप के दौरान आंतरिक जांच भी की जा सकती है। गर्भावस्था के आखिरी चरण में जब ड्यू डेट पर पहुंचने के बाद भी प्रसव शुरू ना हो तो कुछ डॉक्टर प्रसव शुरू करवाने के लिए भी इस प्रक्रिया को अपनाती हैं, जिसे मेम्ब्रेन स्वीप कहा जाता है। मेम्ब्रेन स्वीप योनि के जरिए आंतरिक जांच के दौरान किया जाता है। डॉक्टर ग्रीवा के चारों तरफ अपनी उंगली घुमाकर शिशु के आस-पास मौजूद एमनियोटिक थैली की झिल्लियों को अलग करती है। ऐसा करने से प्रसव शुरू करने में मददगार प्रोस्टाग्लैंडिन हार्मोन्स निकलता है। योनि के जरिए अंदरूनी जांच के दौरान आपका असहज महसूस करना स्वाभाविक है, मगर इस असहजता को कम करने के लिए आप कुछ उपाय आजमा सकती हैं, जैसे कि अपनी डॉक्टर से बात करके समझें कि ये आंतरिक जांचें क्यों की जा रही हैं। यदि आप आंतरिक जांचें करवाने को लेकर परेशान हैं या आप संकोच महसूस कर रही हों तो आपकी डॉक्टर आपको आपके इस डर को दूर कर सकती है। वे आपको बता सकती हैं कि यह एक नियमित प्रक्रिया है और चिंता वाली कोई बात नहीं है। यदि चेकअप के दौरान कभी आपको असहजता या दर्द महसूस हो तो अपनी डॉक्टर को अवश्य बताएं। कुछ महिलाएं यह जांच अकेले करवाना पसंद करती हैं, मगर यदि आपको लगे कि किसी के साथ होने पर आपको अधिक आश्वस्त मिलेगी, आप आश्वस्त रहेंगी, तो अपनी डॉक्टर को इस बारे में पूछें कि आप किसी को अपने साथ ले जा सकती हैं या नहीं। आपकी माँ या पति इसमें आपका सहयोग भी दे सकते हैं। और दोस्तों, जांच के दौरान अपने पेट, कूल्हों, श्रोणी और जांघों की मांसपेशियों को शिथिल रखने पर ध्यान दें। हालांकि ऐसी स्थिति में रिलैक्स कर पाना मुश्किल होता है, मगर यदि आपकी योनि की मांसपेशियां तनी होंगी तो जांच में और अधिक असहजता होगी। खुद को शांत रखने के लिए तेज सांस लें या फिर श्वसन व्यायाम करें। आप अपना ध्यान बांटने के लिए ऐसी चीज़ों के बारे में सोच सकती हैं जो आपको खुशी दे या आपको अच्छा महसूस कराए।
दोस्तों, यदि आप आंतरिक जांच के बारे में चिंतित हैं या शर्म महसूस कर रही हैं और सोच रही हैं कि इसमें आपको असहजता या फिर दर्द महसूस होगा, तो ऐसा सोचने वाली आप अकेली नहीं हैं। हर गर्भवती महिला के मन में ऐसे सवाल आना एकदम सामान्य और जायज़ होते हैं। तो आपको शायद यह जानकर बेहतर महसूस होगा कि डॉक्टर के लिए यह एक नियमित जांच है। वे हर तरह की शारीरिक संरचना वाली गर्भवती महिलाओं की जांच करती हैं। वे अपनी जांच में ही इतनी व्यस्त होती हैं कि उनका ध्यान और किसी चीज़ पर नहीं जाता है। तो अच्छे से डॉक्टर को आपको चुनना है अपनी pregnancy प्रक्रिया को अपनाने के लिए, जो आपका अच्छे से ख्याल रख सके। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी और आपके क्वेश्चन का जवाब आपको मिल गया होगा। तो ये वीडियो आज की यहीं तक थी। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।